बिलासपुर जिले की लोखंडी गाँव में महिला सशक्तिकरण का जीवंत उदाहरण देखने को मिल रहा है। गाँव की 400 से अधिक महिलाओं ने जहाँ चाह वहाँ राह कहावत को चरितार्थ करते हुए पर्यावरण संरक्षण और ग्रामीण विकास की दिशा में नए आयाम गढ़े हैं। इतना ही नहीं, महिलाओं ने अपने इस जुनून के जरिए आमदनी अतिरिक्त जरिया भी बनाया है। आइए हम चलते हैं लोखंडी गाँव में। जल सहेली स्व सहायता समूह में जुड़कर 400 से अधिक महिलाओं ने बंजर सरकारी जमीन को छह महीने की मेहनत से तालाब का रूप दे दिया है, जहां बारिश का पानी जमा हो जाता है और गाँव से पानी की समस्या खत्म हो गई है। इतना ही नहीं, इस तालाब में महिलाएँ मछली और बतख पालन कर आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बन रही हैं। लेकिन खास बात यह है कि ये महिलाएँ अपनी आमदनी का 30 फीसदी हिस्सा गाँव के विकास कार्यों में खर्च कर रही हैं। इन महिलाओं ने तालाब में पचरी निर्माण के साथ ही गहरीकरण का प्रस्ताव जिला पंचायत को सौंपा है और इन्हें उम्मीद है कि बारिश के पहले ही उनका ये काम पूरा हो जाएगा। इन श्रमवीर महिलाओं ने गाँव को आदर्श गाँव बनाने का बीड़ा उठाते हुए दूसरों के लिए भी प्रेरणादायक कहानी पेश की है। महिलाएँ एकजुट हैं और आगे भी कुछ नया करना चाहती हैं।
410 महिलाएँ जो हम मिलजुल के यहाँ पर चार बजे से आके सुबह चार बजे से आके तालाब का निर्माण किए हैं और आज हम यहाँ पर पचरी का निर्माण कर रहे हैं और आगे बहुत से कार्यक्रम करेंगे और हम स्वयं से करते हैं, किसी की सहायता नहीं लेते हैं।
बहुत सारे कार्य करता है तालाब निर्माण किए हैं और पचरी खुद खुद ही बना रहे हैं और अभी बहुत सारा काम करने के लिए वृक्षारोपण के लिए और जंगल का घेराव किए हैं।
कोरोना काल में जब सब घर में रहे, कोई नहीं निकलत रहे, तब मोहल्ला मोहल्ला जा जा के हमारे संगठन तैयार करें। पूरा हर मोहल्ला में संगठन तैयार करें चार सौ दस अरे ग्यारह अक्टूबर 2020 में चालू हुई से। अभी यह हम आठ सौ नब्बे हो गए टोटल। हमार महिला संगठन सशक्तिकरण चलत है। एमा बहुत हमन प्रगति की ओर बढ़त हन। तालाब खुदाई करवान अपने मेहनत से। सब महिला संगठन मिल के तालाब खुदाई करें। अब इस साल गर्मी में अपने चंदा करके, सब महिला चंदा करके चौरासी लगा हजार लागत ऐसे गहरीकरण करे हन। पिछले बार मछली पालन कर रहे हन, अभी फिर मछली पालन करबो।
समूह की महिलाएँ अपनी लगन के कारण अन्य लोगों के लिए भी प्रेरणा बन गई हैं और अपनी मेहनत से जो मिसाल पेश की है उसकी चर्चा पूरे बिलासपुर जिले में हो रही है।